Hello friends, the health care today में आपका स्वागत है। आज हम जानेंगे पेट का किस जगह का दर्द किस कारण से है। तो आ, बहुत ही इम्पॉर्टेंट है पेट का दर्द। जैसे हमारे पास अगर कोई पेशेंट आता है तो एज ए डॉक्टर जो है हम लोग उनसे पूछते हैं कि पेट का दर्द किस जगह पे होता है, सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट लोकेशन होता है। तो एज ए गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट क्या होता है कि हमें पूछना पड़ता है कि किस एरिया का है। abdomin का नौ भाग होते हैं। अगर हम देखें तो इसमें हमें चेस्ट का पार्ट से लेके पेल्विस बोन तक उसमें तीन खाने होते हैं और तीन खाने बीच वर्टिकल से भी होते हैं। तो इस तरह से नौ क्वाड्रेंट्स होते हैं जिसमें हमें जानना होता है कि पेट का दर्द किस जगह से है। तो अगर बीच में होता है और लेफ़्ट साइड होता है वो गैस्ट्रिक पेन होता है। पेशेंट ऐसा यूजुअली कहते हैं कि हमें दर्द वहाँ होता है पेट में और साथ साथ में छाती में भी दर्द आती है। कई बार पेट जो दर्द होती है वो सर पे भी आ जाता है। तो यूजुअली ये जो पेन होती है गैस्ट्रिक पेन होती है एसिडिटी बनने के चलते। फिर होता है राइट साइड में जो ऊपर के भाग में जहाँ पे लीवर और गॉल ब्लैडर होती है, वहाँ पे अगर किसी को दर्द होता है तो उस जगह का दर्द लीवर के स्ट्रेचिंग पेन जिसको फैटी लीवर के कॉज में होता है, या पित्त के थैली में स्टोन होने के चलते होता है, या पित्त के नलकी में स्टोन होने के चलते भी दर्द होता है। अगर आपका दर्द नीचे होता है, जैसे बीच वाला पार्ट में अगर नाभि के चारों तरफ पेन होता है तो वो स्मॉल इंटेस्टिन पेन होता है। कई बार गैस के चलते भी दर्द नीचे तरफ जाती है, बट वो दर्द स्मॉल इंटेस्टिन के चलते ज़्यादा मोस्ट कॉमन कॉज होता है। अगर दर्द बाएं तरफ होता है बीच वाले पार्ट से और पीछे तरफ जा रही है तो वो पैंक्रियाज का दर्द है। पैंक्रियाज का दर्द बहुत असहनीय दर्द होती है। यूजुअली पेशेंट को काफ़ी सीवियर पेन कहते हैं, उसमें पेशेंट को वॉमिटिंग, पीठ में दर्द, इस तरह का चीज़ें पैंक्रियाटाइटिस का एक निशानी होती है। अगर दर्द बीच में होती है और बीच से साइड में दाहिने तरफ जाती है तो उस तरह का दर्द कई बार गैस के चलते भी होता है। अगर हम देखेंगे तो नीचे वाले पार्ट में दाहिने तरफ अगर किसी को दर्द होता है तो उसमें अपेंडिक्स का प्रॉब्लम के चलते, जिसको अपेंडिसाइटिस कहते हैं, या कभी पुरानी दर्द के चलते जैसे वेट लॉस और दाहिने तरफ दर्द हो रहा है तो ट्यूबरकुलोसिस का भी संभावना रहती है। टाइफाइड का भी दर्द उसी तरफ होती है। अगर नीचे की तरफ अगर बीच पार्ट में अगर देखा जाए तो वहाँ पर यूरिनरी ब्लैडर होती है। ब्लैडर में कई बार फीमेल्स में इन्फेक्शन जो मोस्ट कॉमन कॉज होता है, या यूट्रस या ओवरी के चलते भी दर्द वहाँ बनता है। अच्छा, लेफ़्ट साइड में अगर किसी को दर्द होता है तो उसमें सिग्मॉइड, जिसको कहते हैं सिग्मॉइड कोलोन, बड़ी आंत का जो लास्ट पार्ट में जहाँ पे इन्फेक्शन, किसी को लूज मोशन होता है या किसी को कब्जी है, किसी को गैस बना हुआ है, तो वह पेट में तना होगा और वहाँ पे बाएं तरफ दर्द होता है। डायवर्टिकुलाइटिस में भी दर्द होती है, ओवरी भी होता है तो ओवरी के चलते भी दाहिने तरफ और बाएं तरफ नीचे नीचे की ओर दर्द होती है।
अगर आपको गैस्ट्राइटिस का प्रॉब्लम है तो आपको बीच दर्द होगा और ऊपर अपर abdomin जिसको कहते हैं वहाँ दर्द होगी और वो जलन से फीलिंग होगी, गले में भी ढकारे, खट्टी डकारे, जलन सी होने लगती है। तो ये आप मान के चलो कि वो पेट के चलते हैं गैस्ट्राइटिस है। अगर आपने हेवी खाना खाया, कुछ लोग आते हैं कि कल खाना खाया था पार्टी में या ऑयली या फैट का चीज़ खाया और उसके बाद दर्द बढ़ गया दाहिने साइड में ऊपर तरफ, तो फिर वो गॉल स्टोन पेन है। कई बार वो स्टोन नीचे गिर जाते हैं और बाइल डक्ट जो पित्त का थैली हो, नलकी होती है, उसमें स्टोन फंसने के चलते भी दर्द बनता है काफ़ी ज़्यादा। तो वैसा पेन जो होता है वो भी काफ़ी जो है हेवी मील्स करने के बाद ही होता है। और अगर वो स्टोन नीचे गिर के अगर पैंक्रियाज के नलकी में भी टच होता है तो वो पैंक्रियाटाइटिस होने के चांसेस रहते हैं। तो पैंक्रियाटाइटिस का प्रॉब्लम जो होता है उसमें दर्द बहुत ज़्यादा होता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। दो दो चीज़ बताया मैंने ऊपर की तरफ से। अगर किसी को खाने के बाद तुरंत दर्द होता है तो बीच में तो गैस्ट्राइटिस, राइट साइड में, और खाने के ज़्यादा हेवी मील्स खाने पे गॉल स्टोन या बाइल डक्ट स्टोन या पैंक्रियाटाइटिस। अब थर्ड चीज़ होती है खाने के बाद तुरंत बढ़ जो जो ज़्यादा दर्द होता है तो वो होता है आईबीएस। तो आईबीएस में क्या होता है कि पेशेंट को कहते हैं कि हमें खाने के बाद दर्द होता है, हल्का हल्का दर्द होता है, पेट में गैस बनता है और लैट्रिन जाने के बाद मुझे दर्द ठीक हो जाती है। अगर किसी को लैट्रिन जाते ही उसका दर्द ठीक हो जाता है और पेट के गुड़गुड़ाहट ठीक हो जाती है तो उसको आईबीएस का प्रॉब्लम है। तो ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, खाने के बाद ये तीन जगह दर्द होना। आईबीएस का जो पेन होता है यूजुअली नॉन स्पेसिफिक होता है, कभी ऊपर होगा, कभी बीच में होगा, कभी पूरे तरफ में, पूरे पेट में होगा, गैस, पेट फूल जाना, तो ये सब जो दर्द है इंपॉर्टेंट होता है। अब हम जानेंगे कि दर्द कब ज़्यादा सीवियर होता है, किसमें हमें वार्निंग साइंस कहते हैं कि ये दर्द बहुत ज़्यादा सीरियस लेना चाहिए, इसमें इलाज होनी चाहिए, डॉक्टर के पास तुरंत जाना चाहिए या हॉस्पिटल जाना चाहिए, इमरजेंसी जाना चाहिए। तो आज उसमें दो तीन चीज़ें मैं बताना चाहता हूँ। अगर किसी को बहुत ज़्यादा दर्द हुआ तो वो पैंक्रियाटाइटिस हो सकता है, उसमें जान जाने की संभावना रहती है, उसमें तुरंत जाके पेशेंट को एडमिट होना पड़ता है, उसमें पेशेंट को बहुत वॉमिटिंग होती है और बिल्कुल बिलखता है पेशेंट। सेकेंड है gastric pain, gastric ulcer pain. Gastric ulcers जैसे गैस्ट्राइटिस से होता है, एसिड ज़्यादा बनने से होता है। तो एसिड जो बनता है वो ऑब्वियसली उसमें पेट में जलन, हार्ट बर्न जिसको कहते हैं, गले में जलन और खट्टी डकारें, ये सब चीज़ें प्रॉब्लम है। लेकिन अगर किसी को हार्ट बर्न बहुत दिनों से है, सालों से है और फिर वो धीरे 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 बढ़ते गया और बहुत ज़्यादा पेन होने लगा, पेन जो होता है वो गैस्ट्रिक अल्सर पेन का एक संकेत दी जाती है। तो अगर गैस्ट्रिक अल्सर बन गया, ज़्यादा डीप अल्सर बन गया तो पेन ज़्यादा होगा, नहीं तो अन्यथा उसको हार्ट बर्न का ही रहेगा।
थर्ड, अगर पेन के साथ साथ अगर वॉमिटिंग हो रहा है, वॉमिटिंग में ब्लड आ रहे हैं, तो उसको पेप्टिक अल्सर डिजीज़, मतलब अल्सर के चलते ब्लीड होना, कोई नस अगर उस अल्सर से टच हो जाता है, वो ब्लड वेसल्स वो टूट जाते हैं और ब्लीडिंग होने लगते हैं। तो ये बहुत कॉमन कॉज है अपर जीआई ब्लीड का, जिसमें खून की उल्टी होती है। पेशेंट को देखते हैं एंडोस्कोपी में करके और देखते हैं कि वहाँ पे बड़े अल्सर बन गए हैं और नसों जो है नस में उसकी अल्सर लग चुकी है। तो ये एक बहुत रिस्की वाला चीज़ है, बिल्कुल आपको जाना पड़ेगा हॉस्पिटल में। थर्ड है जो अपेंडिक्स का प्रॉब्लम होता है, खासकर पतले दुबले लोगों में 20 से 25-30 साल की उम्र में ज़्यादातर अपेंडिसाइटिस का प्रॉब्लम्स रहते हैं। उसमें पेट जो दर्द बताया जैसे मैंने राइट साइड नीचे तरफ, वहाँ पे अपेंडिक्स का प्रॉब्लम होता है, पेशेंट को वॉमिटिंग हो जाती है। फोर्थ चीज़, जो अगर बुजुर्ग लोगों को अगर वॉमिटिंग होती है बहुत ज़्यादा और साथ में पेन हो रहा है, तो फिर आपको उसमें आपको बिल्कुल सोचना नहीं है। हो सकता है उनकी आंतें जो है इस्कीमिया में जा गए होंगे, हो सकता है उनका हार्ट का प्रॉब्लम हो जिसके चलते छोटी आंत में बड़ी आंत में इस्कीमिया हो रहा है, उसमें पेन हो रहा है। तो आपको पेट दर्द का ये सब 4-5 पॉइंट जो मैंने बताया इसको ध्यान देना है और उसी हिसाब से आपको एक्ट करना है।